Hello friends, welcome to my YouTube channel Neha's Education Point. तो आज की इस वीडियो का टॉपिक है subject verb object in english grammar, कि हम इसको कैसे समझें कि अगर हम कोई सेंटेंस लेते हैं तो उसमें subject क्या है, object क्या है और verb क्या है। तो इस वीडियो में मैंने स्टेप बाय स्टेप बहुत इजीली समझाने की कोशिश की है। तो जैसे देखिए स्क्रीन पर, subject कर्ता, कार्य करने वाला, verb है क्रिया, होने वाला कर्म, object है कर्म, कर्ता और क्रिया को छोड़ शेष। Subject की डेफिनेशन ले लेते हैं। The noun और pronoun about which say something is called the subject. वह नाउन या प्रोनाउन जिसके बारे में वाक्य में कुछ कहा जाता है वो subject कहलाता है। तो यहाँ कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, जैसे ही वह पुरुष के लिए फॉर मेल, she वह स्त्री के लिए फॉर फीमेल, it वह वस्तु के लिए फॉर थिंग, किसी के नाम के लिए नेम, किसी सिंगुलर एक वचन चीज के लिए, बहुवचन के लिए प्लूरल। आगे बढ़ते हैं verb. Defination of verb. Word that denote any work और action are called verb. They are also called action words. जिस शब्द से किसी कार्य का होना या करना समझा जाए उसे क्रिया कहते हैं। तो यहाँ verb के कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं। फर्स्ट है रन। आप पिक्चर में देख सकते हैं कि एक बच्चा दिखाया गया है, वो दौड़ रहा है, तो ये क्रिया, ये कुछ कार्य कर रहा है। दूसरा है डांस, ये बच्ची नाच रही है। थर्ड है जंप, फोर्थ है थिंक और लास्ट वन है स्टैंड। देखिए ये बच्ची खड़ी है, तो इसमें दिखाया जा रहा है कि ये क्या क्रिया कर रहे हैं। तो ऐसे ही दोस्तों object की डेफिनेशन ले लेते हैं। The noun और pronoun which is affected by the action of the verb in a sentence is called the object. वह नाउन या प्रोनाउन जिस पर वाक्य में क्रिया का फल पता चलता है उसे हम object कहते हैं। तो यहाँ कुछ एग्जाम्पल से हम क्लियर करते हैं। मैं सब्जी बेचता हूँ, तो इसको अब हम कैसे जानेंगे कि इसमें subject क्या है, verb क्या है और object क्या है। तो देखिए दोस्तों स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, subject करता है मैं, आई, verb है क्रिया, सेल बेचना, object है हमारा कर्म, वेजिटेबल सब्जी। तो इसकी ट्रांसलेशन कर लेंगे बहुत इजीली। I sell vegetables.
तो यहाँ कुछ और एग्जाम्पल भी दिए गए हैं, ये भी देख लेते हैं। जैसे वह गाना गाती है, तो दोस्तों इसमें आप देख सकते हैं she is singing a song. She है हमारा subject, सिंगिंग है हमारी verb और सॉन्ग है हमारा object. वह खाना खाता है, ही है हमारा subject, ईट्स है हमारी verb, फूड है हमारा object. फिर थर्ड एंड लास्ट, वह लोग शहर में रहते हैं। दे है हमारा subject, लीव है हमारी verb और इन द सिटी है हमारा object. अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप जानते हैं आपको क्या करना है, मैं दोबारा नहीं कहूँगी। Thank you for watching.